नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल shambho sound पर। और दोस्तों आज हम देखने वाले हैं बहुत ही स्पेशल एक 4 चैनल एम्पलीफायर। और ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इस तरह का प्लेन बॉक्स है ऊपर इसके पैकिंग में, इसके अंदर ब्रांडिंग के साथ बॉक्स रहेगा। और ये जो आप देख रहे हो ये वही एम्पलीफायर का पैकिंग है। तो चलिए अनबॉक्सिंग करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, साथ ही लाइक कीजिए और आपके जो भी सवाल हो सुझाव हो उन्हें कमेंट कर दीजिए। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। ऊपर का बॉक्स खोलने के बाद हमें अंदर ये बॉक्स देखने को मिलता है। चलिए इस बॉक्स को भी हम खोल लेते हैं। अंदर का बॉक्स खोलने के बाद और फिर एक बार हमें एक कार्डबोर्ड नज़र आता है और ये बहुत ही हेवी कार्डबोर्ड है। मतलब इसकी ये मोटाई आप माइनस भी कर लो तो भी बाहर से इतनी मोटाई है। तो बहुत ही सेफ्टी का ख्याल रखा गया है एम्पलीफायर के। तो इसे हम साइड में रख देते हैं। देखिए इस तरह से ये एम्पलीफायर है। तो दोस्तों इस तरह से पैकिंग है अंदर। ये फाइनली एम्पलीफायर हमें नज़र आ रहा है और इस पर प्लास्टिक चढ़ा हुआ है और जैसे कि मॉइस्चर हम देख पा रहे हैं एम्पलीफायर की सेफ्टी का पूरा ख्याल पैकिंग में रखा हुआ है। चलिए अब मैं इस एम्पलीफायर को प्लास्टिक से बाहर निकाल लेता हूं। तो दोस्तों फाइनली देखिए ये एम्पलीफायर है TD 5.6। ये हैंडल है, उठाने के लिए काम आएगा। डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है हैंडल का। और यहाँ पर भी देख सकते हैं तो दोस्तों फाइनली ये एम्पलीफायर देख लीजिए। देखिए यहाँ पर ASS audio, जैसे कि मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया है कि ये पूना बेस्ड ब्रांड है। और देखिए डिजाइन काफी बढ़िया है। ये हैंडल है दोनों साइड एम्पलीफायर के, देखिए, और अंदर और बाहर दोनों जगह यहाँ पर ब्रांडिंग है। मतलब अंदर हैंडल के अंदर भी ASS audio यहाँ पर लिखा हुआ है और हैंडल के ऊपर भी है, और मॉडल नंबर भी यहाँ अंदर भी लिखा हुआ है और बाहर भी। मतलब ब्रांडिंग कंपनी ने काफी अच्छे से करी है इस एम्पलीफायर पर। अब देखिए 4 चैनल एम्पलीफायर है तो 4 यहाँ नॉब हमें मिलते हैं हर चैनल के लिए अलग अलग। बढ़िया बात यह है कि लाइट में कोई भी कंजूसी नहीं की गई है। देखिए यहाँ तक के सिग्नल के लाइट्स यहाँ तक है, उसके बाद क्लिप लाइट है और बाद में प्रोटेक्शन लाइट भी है। मतलब ये काफी बढ़िया रहा, कम जगह होने के बावजूद, 4 चैनल के बावजूद लाइट में कोई कंजूसी नहीं है। पावर ऑन ऑफ का लाइट भी यहाँ पर दिया हुआ है, तो ये काफी बढ़िया है। और दोस्तों जैसे कि आपने यहाँ पर मॉडल नंबर देख लिया TD 5.6, इससे आप ये तो समझ गए होंगे कि ये क्लास TD amplifier है। और क्लास TD जिन दोस्तों को पता नहीं है उनको बता दूं कि ये H class से बेटर होता है। और दोस्तों 4 चैनल एम्पलीफायर जितने भी H class में अलग अलग कंपनीज ने लॉन्च किए थे, आप एक बार इंक्वायरी कर लीजिए, लगभग सारी कंपनीज ने वो बंद कर दिए क्योंकि उसमें हीटिंग इश्यू आ रहा था। इसलिए अलग और अच्छे ट्रांजिस्टर के साथ ये एम्पलीफायर अब काफी बढ़िया होने वाला है TD class में। आपके ड्यूअल के 4 टॉप चलाने के लिए ये सबसे बढ़िया चॉइस है अभी मार्केट में। और इस एम्पलीफायर को मैं आपको खोल के भी दिखाने वाला हूं, उससे पहले मैं इसका बैक पैनल आपको दिखा दूं।
तो यहाँ से शुरू करते हैं फैन, उसके बाद ये फ्यूज़ है। अगर किसी सिचुएशन में आपके यहाँ लाइट में कोई फॉल्ट आ जाता है तो ये एम्पलीफायर बचा लेगा। और फ्यूज़ के अलावा भी एम्पलीफायर में अलग अलग 4-5 तरह के प्रोटेक्शन मौजूद है। और देखिए एक केबल काफ़ी हेवी गेज में केबल है और इस बात का थोड़ा मुझे आश्चर्य ही हुआ क्योंकि इतनी बढ़िया केबल तो बेस्ट के 6000 वाट के एम्पलीफायर के साथ भी दूसरी कंपनीज में नहीं मिलता है। काफ़ी बढ़िया केबल है। अब यहाँ पर देखिए ये चैनल ए का आउटपुट, ये चैनल बी का आउटपुट। अगर आप स्पीकॉन से आउट लेना चाहते हैं तो स्पीकॉन से स्पीकर अगर आप कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से लगाइए, या ये बाइंडिंग पोस्ट टर्मिनल भी है दोनों चैनल के लिए अलग अलग। और जो भाई ब्रिज मोड यूज करना जानते हैं उनके लिए ये एम्पलीफायर दो दो चैनल में ब्रिज होता है, मतलब चारों चैनल एक साथ ब्रिज नहीं होंगे, लेकिन दो चैनल अलग से और दो चैनल अलग से ब्रिज करके आप चारों ओम पर इस एम्पलीफायर को यूज कर सकते हो ब्रिज मोड के साथ।
अब यहाँ से हम जब आगे निकलते हैं तो यहाँ पर देखिए ये इनपुट और आउटपुट है हर चैनल के लिए। मतलब आप दूसरा एम्पलीफायर लिंक करना चाहते हो उसी सिग्नल से जो आपने इस एम्पलीफायर के पर्टिकुलर चैनल को दिया है, तो इसके लिए पर्टिकुलर चैनल पर आउटपुट भी आपको दिया गया है कंपनी की तरफ से। इसमें कोई कंजूसी नहीं है। 4 चैनल के लिए 4 इनपुट और 4 लिंक करने के लिए आउटपुट भी यहाँ पर नजर आएंगे आपको। दूसरी बात, यहाँ पर आपको सेंसिटिविटी कंट्रोल करने के लिए बटन दिया हुआ है। यहाँ पर आप जो रेगुलर 1.4, 1 पॉइंट और 0.775 जो आता है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। दूसरी बात है यहाँ पर, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप ब्रिज करना चाहते हैं तो ब्रिज, पैरेलल और स्टेरियो का स्विच भी यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ से आप वो मोड सिलेक्ट कर सकते हो। और बाकी यही यहाँ पर भी है, इस साइड के दोनों चैनल के लिए output, binding post output, fan. मतलब काफी बढ़िया इसका स्ट्रक्चर डिजाइन काफी बढ़िया है। और दूसरी बात, ये हेवी बहुत है, काफी उठाने में मुझे मेहनत करनी पड़ी है, हेवी बहुत है और इसका बॉडी भी काफी हेवी है।
और इस एम्पलीफायर में इस तरह के 8 नट्स लगाए गए हैं। ऊपर का कवर खोलने के लिए ये 8 नट, दूसरे जो स्टार या 4 पॉइंट वाले हम कहते हैं वो 3 नट्स है, स्क्रू है, स्क्रू बोलेंगे उसे हम, लेकिन ये बिल्कुल नट जैसा है इसका फिटिंग। और इसे खोलने के लिए ये 2 नंबर की एलन की की जरूरत पड़ेगी और ये मैंने खोल लिया है। अब इसे खोलने के लिए बिल्कुल आसान तरीका है, इसे हम इस तरह से उठा लेंगे तो ये निकल आएगा। देखिए बहुत ही शानदार फिटिंग है। और अब देखिए ये एम्पलीफायर, मतलब कहने वाली बातें होती है कि 5200 और 1943 जो ट्रांजिस्टर है बहुत ही कॉमन और बहुत ही हीट जनरेट करते हैं और वो जनरली हर घर में यूज किए जाते हैं, बड़े बड़े होम थिएटर्स और कार रेडियो में। मतलब बहुत ही कॉमन ट्रांजिस्टर जो काफी सस्ता पड़ता है, वो ट्रांजिस्टर ज्यादातर कंपनी यूज करती है और कस्टमर कुछ जानता नहीं, इसलिए उस एम्पलीफायर के लिए जो एडवर्टाइजमेंट बैनर बनाया जाता है उस पर भी उनको मेंशन किया जाता है, क्योंकि कस्टमर कुछ जानता नहीं और कस्टमर जानता नहीं इसलिए कोई भी प्रोडक्ट आप पर थोप दिया जाता है। अब ये एम्पलीफायर खोल के मैं इससे पहले 10 मिनट पहले ही देख चुका हूं और इसमें हर एक पार्ट, मतलब किसी भी टेक्नीशियन से आप पूछे, मैं तो उतना डिटेल्स नहीं जानता, फिर भी आप किसी भी बड़े से बड़े टेक्नीशियन से पूछे, हर पार्ट इसमें बहुत ही शानदार यूज किया गया है, बेस्ट क्वालिटी का। फर्स्ट थिंग तो यहाँ देखे, जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है हीट का, और 4 चैनल एम्पलीफायर जो एच क्लास में आते थे वो इसीलिए सारी कंपनीज ने बंद कर दिए।
देखिए 4 यहाँ पर फैन है, इस ऑडियो बोर्ड के दोनों साइड में फैन आते हैं, फ्रंट और बैक साइड में। अब देखिए ये ट्रांसफार्म और देखिए यहाँ पर ये फिल्टर कैपेसिटर है, एक चैनल के लिए 8, दूसरे चैनल के लिए 8। अब यहाँ पर देखिए यहाँ 15,000 माइक्रोफेराइड, देखिए 80 वोल्ट 15,000 माइक्रोफेराइड, मतलब बहुत ही शानदार हर चीज यूज की गई है। ये है फ्रंट बोर्ड, मतलब यहाँ पर 4 नॉब हमारे और सारे एलईडी इंडिकेशन वगैरह यहाँ पर है। और उसी तरह बिल्कुल पीछे यहाँ पर हम कैपेसिटर के यानी फिल्टर के बैक साइड में देखें तो यहाँ बैक साइड का पूरा पैनल है, इनपुट आउटपुट का सारा सेक्शन इस बोर्ड पर है। अब करते हैं देखो मेन बात, इस एम्पलीफायर में जो ट्रांजिस्टर लगाए गए हैं वो बहुत ही हाई क्वालिटी के हैं। देखिए यहाँ पर आपको मैं ठीक से दिखाने की कोशिश करता हूं, MN 1526 और MP 1526 transistor इसमें लगाए गए हैं। अब ये एम्पलीफायर इतना बढ़िया क्यों है? क्योंकि इसका हीट मैनेजमेंट का सारा ख्याल तो 4 फैन के साथ रखा ही गया है, और फिर भी बहुत ही अपडेटेड ट्रांजिस्टर लगा है जो काफी कम हीट जनरेट करते हैं। एक चैनल के बोर्ड में देखिए यहाँ पर ये 8 का बैच है, सामने ये 8 का है और सेम इसी तरह से नीचे से भी 8 8, मतलब एक ऑडियो बोर्ड में आपको 32 ट्रांजिस्टर मिलते हैं। मतलब आप देखिए इसका आउटपुट क्या मिलेगा, भले कंपनी ने कम मेंशन किया है और कंपनी ने यह भी मेंशन किया है कि 4 ओम पर ही चलाइए, बाकी कंपनी की तरह ये नहीं कि हमारा बहुत ही शानदार है 2 ओम पर ऑपरेट करिए, क्योंकि कंपनी जानती है कस्टमर 2 ओम पर नहीं यूज करेगा, क्योंकि कस्टमर अपने प्रोग्राम की रिस्क नहीं ले सकता, उसे अपना प्रोग्राम सक्सेसफुली कंप्लीट करना है। और यहां मैं आपको ये सिर्फ मेन ट्रांजिस्टर की बैच गिनकर काउंट कर करके बता रहा हूं, बाकी बहुत सारी कंपनीज के वीडियोस में मैंने देखा ये छोटे छोटे ट्रांजिस्टर इनको भी काउंट किया जाता है। इस तरह के 20 ट्रांजिस्टर इसमें है जिनको मैं काउंट नहीं कर रहा हूं। 64 ट्रांजिस्टर और वो भी इतने मजबूत वाले, लेटेस्ट वाले, हाई एंड वाले ट्रांजिस्टर इसमें यूज किए गए हैं। और जैसा कि मैंने बताया था ये कैपेसिटर भी 15,000 माइक्रोफैराइड वाले हैं, तो इसमें मेंशन भी है, देखिए यहाँ पर आप देख सकेंगे। मतलब हर एक चीज इस एम्पलीफायर में बेहतर से बेहतरीन रखने की कंपनी ने कोशिश की है। और ये एम्पलीफायर देखकर मुझे सच में काफी अच्छा लगा कि कोई एक नया ब्रांड इतना बढ़िया प्रोडक्ट दे रहा है, अपने कस्टमर को सेटिस्फाई करने की पूरी कोशिश कर रहा है। और जबकि बहुत सारा एडवर्टाइजमेंट करने वाले और खुद को बड़ा ब्रांड बोलने वाले लोग 5200 और 1943 में एम्पलीफायर बना रहे हैं 4 चैनल, और वो भी बहुत ही लो क्वालिटी का, और ट्रांजिस्टर भी मिला के सब मिला के 48 के अंदर होते हैं, क्योंकि वो ट्रांजिस्टर की गिनती में छोटे ट्रांजिस्टर को भी बोल देते हैं। अगर इनको हम काउंट करें इस एम्पलीफायर के साथ तो 84 ट्रांजिस्टर इस एम्पलीफायर में है, तो फिर सोचिए ये कितना बढ़िया आउटपुट देगा। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर की एक चीज बताना मैं भूल गया आपको कि ऑन ऑफ बटन यहाँ पर है, इस हैंडल के अंदर है, सेफ है बहुत ही। और ये एम्पलीफायर जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ इसे ahuja की तरह अंडररेटेड करा है कंपनी ने, मतलब पावर तो ज्यादा है लेकिन बताया कम है, क्योंकि जो भी इसे खरीदे वो इसकी बस खुशी हो जाए इसका परफॉर्मेंस देखकर। इस तरह की कोई मार्केटिंग स्ट्रेटेजी शायद इस एम्पलीफायर के वाटेज बताने के पीछे है। तो मैं आपको वाटेज बता देता हूं कि ये एम्पलीफायर आपको 8 ओम पर 1000 वाट का आउटपुट देता है। और जैसे कि हम 4 ओम में बात करेंगे तो ये 1400 वाट कंपनी मेंशन कर रही है, लेकिन इस पर आप जो 1000 वाट के 15 इंच वाले टॉप आते हैं, डबल 1000 वाट का स्पीकर और उसमें लगभग 1 या 2 HF वाले, वो ये एम्पलीफायर आसानी से रन कर पाएगा, इतना पावरफुल एम्पलीफायर है। लेकिन कंपनी ने यहाँ पर 4 ओम पर जो पावर मेंशन किया है वो 1400 वाट है और 2 ओम का वाटेज कंपनी रिकमेंड नहीं करती और कोई भी साउंड इंजीनियर रिकमेंड नहीं करता। 2 ओम का सिर्फ एक झांसा होता है कस्टमर को फंसाने के लिए। 2 ओम पर कोई भी सिस्टम चलाने के लिए आजकल का कोई भी साउंड इंजीनियर आपको रिकमेंड नहीं करेगा। यहाँ डैम्पिंग फैक्टर आपको 700 मिलेगा। जो चारों फैन है एम्पलीफायर में लगे हुए वो इंटेलिजेंट फैन है या फिर हम सेंसर फैन या कुछ अलग अलग कंपनी अलग अलग नाम से उसे लिखती है। तो इस तरह के फैन होते हैं कि जब आपके एम्पलीफायर का टेम्परेचर बढ़ने लगता है तब ये चालू हो जाते हैं, एम्पलीफायर ठंडा हो तो ये फैन बंद रहते हैं।
जय जय विठ्ठल जय हरी विठ्ठल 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 जय जय विठ्ठल जय हरी विठ्ठल।